कैसे हैं दोस्ते आपने हातियों के बारे में तो अच्छी तरह से सुनाई है और वहां काफी बड़े होती हैं वह देखने में जितने बड़े दित्तियों वहां कभी-कभी उतने ही खतरनाक सावित होती हैं वहां इंसानों के लिए भी कभी-कभी खतरा बन जाते हैं तो दोस् एसे ही हाती की तवचा भूरे रंग की होती है लेकिन कभी कभी हिस्तों में रंग की कमी होती है खासकर कान माते हो दड़के आसपास ऐसा माना जाता है कि यहाँ अनुवान सिक पोशड और निवाज स्थामद्वारा नेंतिरत होता है जो आमतोर पर हाती के उमर के साथ साथ दिक्सित होता है युवा हातियों के सरीर पर बूरे से लार रंग के बाल ड़की होती है उमर के साथ बालों की संगय कम हो जाती है और रंग गहरा हो जाता है हाती की तवचा कोछ जगों पर कालज की तरह पतली होती है जैसे की कानों के अंदर और कोछ जगों पर एक एच जितनी मौटी जैसे की पीट के आसपास अपनी मौटाई के बाबजुत तवचा प्रचुत अंत्र का आपूरती के कारण सम्मेदन सील होती है हाती नियमत रूप से खुद को गंदगी, रेत और कीचर से ड़कर अपनी त्वचा को धूप और पूरों से बचाते हैं उनके बड़े कान सीतलं इफकर्ड के रूप में कार करते हैं कान में कई रक्तवाई का होती हैं, जैसे कि एक आती गरम दिनों में अपनी कान खरपड़ाता है इन नसों में रक्त थंड़ा हो जाता है, जो फिर हाती के दिमाग को थंड़ा करता है और सरीर के मद्द्व से वापस चला जाता है जिसके सरीर का तापमान कई डेगरी तक कम लिखाता है एक हाती का दिमाग बड़ा होता है जिसका व्यन 4-6 प्लोग्राम के दिखेँता है हातियों को अत्यदिक बुद्धिमान जायनवर मान जाता है और उनमें सीखिने की बहुत बड़ी चंता होती है बास्तम में उनका अधिकांस व्यावार सहज व्यावार के वजाय सीखा हुआ व्यावार होता है अन्य इस्तंदाईयों के विप्रीच जहां पेर पॉड़ी इस्तती में होती है हाति के पेर सहीज के नीचे लगवग लंबवत इस्तती में होती है यह इस्तती उनकी लंबी हड़ियों की सारारिक रचना के साथ चानवर के बड़े दगन के लिए मजबूत समर्थन परदान करती है अंगों की उर्दवादर इस्थती हाती को अधिक उर्जा खर्च किये बना लंबे समय तक खड़े रहने की अनुमती देती है यह हातियों को खड़े रहने के साथ साथ लेटते समय भी स्थोनी की सुविदा देता है अधिकांस इस्तंदारियों में हड़ी में एक सकीर्ड गुहा होती है हातियों में इस गुहा का आभाव होता है इसके बज़ाए गनी छिद्रित हड़ीयों का एक नेटवर्क जबे गेल लेता है जो हड़ीयों को मजबीद बनाता है और अधिक दवाव जिलने में सच्छम बनाता है हाति वास्तब में अपने पैर के उगलियों पर चलते हैं और इनके प्तिव पैर के तल पर एक मोटा वेसिदर पैड होता है या पैड एक सोक अपसोसक के रूम में कार करता है सूड में लगव और डेल लग मास्पेशी एकाईयां और टेडन होते हैं जो हाति को सक्टिकता के साथ चलने की तागत परदान करते हैं यह से यातों की सूड के अंत में एक छोता सा प्रचेपड होता है जिसे उंगली ताहा जाता है हाति अपनी सूड का उप्रचेपड पानी लेने और इसे अपने मुँँ में डानने के लिए करते हैं यहां इससे कई अन्यकारे भी करते हैं जैसे खाना-किलाना, दून-ज़ाडना, सूवना, छानना, छाटना इससे ही हातों के दातों के 6 सेट होती हैं जिनमें से सवी 6 जनम के साथ खोपड़ी में मुआ जोड़ी तिनमें हाति भूमी पर रहने वाला सबसे बड़ा जानवर है अपने अफरिकी भाहियों की तुन्नाम नियोक सहित भारत और दच्षिड पूर्ग एसिया के लगवग अलागला हिस्तों में पाए जाती हैं ये पहले व्यापा कॉप से हिमाले के दच्षिड में पूरे दक्षिड पूर एसिया में और चीन में नदी के उत्तर तक देखरे हुए थे उससे ही आतियों को जंगल का जानवर माना जाता है हाँ लेकिन ये देखा गया है कि वे ऐसी छित्रों को पहले प्रात्मिक्ता देते हैं जिन में रुक रुक कर आने वाली खुली घास सामिल होती है उन छित्रों में घास और जंगल की बिख कोड़ों की वेविर प्रजातियों के साथ गेत्र सामिल हैं जो बनी जंगलों में उपलत नहीं होते हैं हाथी धीमी अवाज का उप्योग करके लंबी दूरी तक स्वांद करते हैं जो मनस्यों को मुश्किल से सुनाई देती है इसक्तु साली गड़गड़ाट में विस्ष्ट संदेश होते हैं जिनने दो मील से अधिक दूरी इस्थिति अनलाते गौरा सुना और समझा जा सकता है द्यग्यानिकों का मानना है कि हाथी की लंबी दूरी तक बाचित करने की चंद इसके जिनत रहने के लिए आगास्तर गया है मद्य में मादाय और धिनी लंबी अवाने निकालते हैं जिससे सुनकर बेल भी अपरते हैं प्रिजनन करने वाले धुन्द सिकारियों को चेता लोग से सचेत रहते हैं जहां उनकी सीमाएं ओवरलेप होती हैं जब कोई सिकारी दिखाई देता है तो जुन्द के बड़े सदस्चा के लिए एक साथ इकटा होने और फिर गटना से भाग जाने के लिए प्रिरेद करते हैं तो इससे याती साथ आई होती हैं और प्रतिक दिन लगवक्त तीन चोथा ही समय खाने या बोजन या पानी पीने के सुरोध की और बढ़ने में बिताती हैं आती के बच्चों को दूद पिलाना निरंतर नहीं होता है सुबह दुपर और रात में तीन पुर्मों को आत पिलाए गाते हैं दिन के समय गरम घंटों में हाती आराम करते हैं और चपकी लेते हैं वे मुक्रूब से घास खते हैं लेकिन पक्तियों जड़ों बेलों पैनियों और च्छाल के साथ साथ अपालों सहीत बड़ी मात्रा में बोजन भी खाते हैं केले और गन्ना जैसे केकी वाली पसले भी हुआ उनका एक पसंदीदा बोजन है जिससे किसानों के साथ उनका टकराव होता है चडिया घरों में हाथियों को उनकी प्राक्तिक बोजन पैटन को अनुकरण कने के लिए पूरे जिन खाना के लाए जाता है उनका हर स्वस्त आयू गतिवदी इस्तर और चाया-पचय को ध्यान में रखते वे प्तिल जानव और नरों के छोटे जुम्ड में रहते हैं ये आति बेहदी सामाजी बनती हैं और जट्रिंग इसके बनाती हैं अपने बच्चों के पानल पोशड़ और सबूंगी सोच्छा गिले मिलकर काम परती हैं अफ्रिकी आतियों के भुत्रों के पास फुल माता नहीं है हां लेकिन र जर्मक प्त्रिया होती है भीवार नर भीवार आरे जुंद बनाते हैं कभी-कभी मादा जुंद का अनुशाड़ भातियत या अकेले बोईन डुम जैसे पुरसवी उमर बढ़ती हैं वे आम तोर पर अदिक जिन्मेगार विदाते हैं और अधिक समय अकेले विदाते हैं सभी हातियों में दान्थ बिक्सक नहीं होती है इससे ही हातों में केलन कुछ नरों के दान्थ बड़े होती है अधिका निजमादा और कुछ नर हातियों के दान्थ जोटे होती है जिने टसकार आता है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा हातियों के बारे में तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमाई चैनल को सस्क्राइब करें मिलते हैं नई वीडियो साथ जब तक के लिए नमस्कार